आम आदमी पार्टी उसके ड्रामा और बजट को लेकर जो अभी टीवी पर हम खींचतान देख रहे हैं, दो नौटंकी चल रहे हैं। एक नौटंकी विदेश की भूमि पर, एक नौटंकी यहाँ दिल्ली में परमानेंटली they open theatres. मैं इसमें बहुत ही संक्षिप्त रूप से जो मीडिया में आया हुआ है, जो पब्लिक डोमेन में है, उस विषय को रखना चाहता हूं and then the decision is yours कि क्या हकीकत है और क्या होना चाहिए। देखिए, ये कानून है कि NCT, government of NCT, GNCT जो भी बजट बनाती है वो एलजी को भेजती है उनके अप्रूवल के लिए। तो इसी माह अर्थात मार्च माह के 9 तारीख को एक अप्रूवल के लिए चिट्ठी दिल्ली सरकार द्वारा एलजी महोदय को भेजा गया कि आप इस बजट को अप्रूव करिए, ये बजट है दिल्ली सरकार का और ये सब कुछ पब्लिक डोमेन में है। 9 तारीख को उसको देखने के बाद तुरंत एलजी साहब ने उसमें 3-4 ऑब्जर्वेशंस, क्योंकि एलजी साहब का ये कानूनन अधिकार है कि वो अपने अधिकार, अपने अधिकारों का प्रयोग करते हुए अपने ऑब्जर्वेशंस लिख सकते हैं, वो बाइंडिंग नहीं होता है, वो ऑब्जर्वेशंस होता है। तो लगभग 3 या 4 ऐसे ऑब्जर्वेशंस एलजी साहब ने उस पर लिखे। वो क्या ऑब्जर्वेशंस थे? वो ऑब्जर्वेशंस थे कि जो दिल्ली का कैपिटल आउटले है, कैपिटल आउटले का अर्थ क्या होता है? कैपिटल आउटले का अर्थ होता है दिल्ली के भविष्य को बनाने के लिए जो आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, रोड्स के लिए खर्चा करना है, पानी के लिए खर्चा करना है, बिजली के लिए खर्चा करना है, बाकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए दिल्ली 50 साल बाद कैसी होगी, 25 साल बाद कैसी होगी, उसके लिए जो कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो मात्र 20% है। एक अच्छे राज्य में, एक वाइब्रेंट स्टेट में ये 50% होती है। तो क्या इसे बढ़ाया जा सकता है? क्या इस पर चिंतन करना चाहिए? इस प्रकार एलजी ने एक ऑब्जर्वेशन दिया। दूसरा ऑब्जर्वेशन एलजी ने दिया कि दिल्ली जल बोर्ड और आपके डीटीसी, एक कॉरपोरेशन है और एक बोर्ड है। कॉरपोरेशन और बोर्ड का अर्थ होता है कि इनकी एक ऑटोनॉमी होती है और उसके साथ-साथ ये आय कर सकते हैं, ये इनकम करते हैं और उसी इनकम में से व्यय करते हैं, अर्थात खर्च करते हैं, ये किसी और पे डिपेंडेंट नहीं होते। तो एलजी साहब ने इसमें एक ऑब्जर्वेशन दिया कि ये हमें देखने को मिल रहा है कि बार-बार इन्हें हमें सब्सिडी देना पड़ रहा है, क्या हम जिस प्रकार का अरेंजमेंट कानून में है उसके मुताबिक डीटीसी और जल बोर्ड के लिए काम कर सकते हैं। तीसरा ऑब्जर्वेशन एलजी साहब ने दिया कि पिछले बार के बजट में, और ये सब पब्लिक डोमेन में उनके मंत्री ने कह दिया है, बजट के आंकड़े मुझे पता नहीं, ना पता होना चाहिए।